शेर जंगल का राजा होता है, वो अपने जंगल में सब को डरा कर रहता है, शेर भयंकर और बलशाली होता है, एक दिन शहर का राजा जंगल में घूने गया, शेर ने देखा राजा हाथी पर आसन लगा कर बैठा है, शेर के मन में भी हाथी पर आसन लगा कर बैठने का उपा था, हाथी जैसे ही आगे की ओर चलता है, आसन हिल जाता है और शेर नीची धराम से गिर जाता है, शेर की टांग टूप गई शेर खड़ा होकर कहने लगा पैदल चलना ही ठीक रहता है, उद्धरन, नेतिक शिक्षा, जिसका काम उसी को साजे, शेर ने आदमी की नकल करनी चा ही और परिनाम गलत साबित हुआ,